सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनसीसी में भर्ती होने के लिए हाइट कितनी होनी चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे कमेंट में पूछा है 2021 में एनसीसी में भर्ती होने के लिए हाइट कितनी होनी चाहिए। अगर आप सभी 2021 में एनसीसी में भर्ती होना चाहते हो तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा, आपको सारी इंफॉर्मेशन आज के इस वीडियो में पता चल जाएगी। तो चलिए बिल्कुल आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। एनसीसी डीजी ने किसी भी जगह पर यह ऑफिशियली नहीं लिखा है एनसीसी में भर्ती होने के लिए आपकी हाइट इतनी होनी चाहिए। सभी याद रखेंगे, सभी ध्यान देंगे, एनसीसी डीजी ने किसी भी जगह पर यह ऑफिशियली नहीं लिखा है कि अगर आप सभी एनसीसी में भर्ती होना चाहते हो तो आपकी हाइट इतनी होनी चाहिए, इतनी होनी चाहिए, इतनी होनी चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए एनसीसी में हाइट कोई भी मैटर नहीं करती है। अगर आपकी हाइट कितनी भी छोटी हो, अगर आपकी हाइट कितनी भी कम हो तो भी आप सभी को एनसीसी में एडमिशन मिलेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन इस बात को भी आप अच्छे से ध्यान दीजिएगा, सभी अभी इस बात को आप याद रखेंगे, ध्यान देंगे। देखिएगा 2015 से पहले एनसीसी भर्ती में ज्यादा कंपटीशन नहीं हुआ करती थी, लेकिन 2015 के बाद एनसीसी भर्ती में बहुत ज्यादा कंपटीशन बढ़ गई है। सभी स्टूडेंट को एनसीसी के बेनिफिट्स के बारे में पता चल गया है। देखिएगा, अगर आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट होता है तो आपको इंडियन आर्मी में कोई भी रिटर्न एग्जाम देना नहीं पड़ेगा। आप सभी को सिर्फ फिजिकल टेस्ट निकालना है, आपको रनिंग निकालना है, और उसके बाद में आपको एक मेडिकल टेस्ट आपको क्लियर करना है, तो फिर आपको इंडियन आर्मी में कोई भी पेपर देने की जरूरत नहीं है। आपका जो सिलेक्शन है वो डायरेक्ट आपका सिलेक्शन इंडियन आर्मी में हो जाएगा। इस वजह से सभी स्टूडेंट एनसीसी में भर्ती होना चाहते हैं, क्योंकि सभी को पता चल चुका है कि भाई एनसीसी का बेनिफिट क्या है। तो इसलिए सभी बच्चे जो है फौज में जाना चाहते हैं, इसलिए वो सभी स्टूडेंट ना एनसीसी में भी भर्ती होना चाहते हैं। एनसीसी की वैकेंसी हर साल बहुत कम निकलती है। मान लो किसी भी कंपनी की जो है वैकेंसी बहुत होगी भाई, 50 वैकेंसी या 54 वैकेंसी बहुत हो गई, उससे ज्यादा वैकेंसी नहीं निकलती है। तो मान लो किसी कंपनी की जो वैकेंसी है वो 50 वैकेंसी निकली है और एनसीसी में भर्ती होने के लिए 1000 बच्चे आए, तो अब 1000 बच्चों को तो नहीं लिया जाएगा क्योंकि वैकेंसी कितनी है, सिर्फ 50 वैकेंसी है और बच्चे आए हैं भाई 1000। हो सकता है भर्ती के लिए 1000 नहीं 2000, 3000, 4000 भी बच्चे आ सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, एनसीसी की जो वैकेंसी है वो 50 वैकेंसी 50 वैकेंसी होती है, उससे ज्यादा तो नहीं होगी, लेकिन भर्ती के लिए बच्चे ज्यादा आएंगे। मान लो 1000 बच्चे आ चुके हैं, तो उन सभी बच्चों को छांटने के लिए हाइट की पैरामीटर और टर्म्स लगा दी जाती है, ये आप याद रखेंगे। मजबूरन आपके जो एनसीसी के जो टीचर होते हैं, जिन्हें हम एएनओ सर कहते हैं, और जो आपके पीआई स्टाफ होते हैं, उन सभी को हाइट की पैरामीटर, हाइट की टर्म्स एंड कंडीशन लगानी पड़ती है, ताकि वो जो बच्चे हैं वो वो छट जाए, उनको छाटना पड़ेगा, ठीक है। तो कितने हाइट वाले स्टूडेंट को एनसीसी में लेना चाहिए, कितने हाइट वाले स्टूडेंट को एनसीसी में नहीं लेना चाहिए, ये पैरामीटर आपके एएनओ सर और आपके पीआई स्टाफ के द्वारा डिसाइड की जाती है। वो डिसाइड करते हैं आपके कंपनी के कंपनी की अगर आपकी कंपनी की भर्ती हो रही है तो इस साल 2021 में कितने हाइट वाले बच्चों को लेना चाहिए, कितने हाइट वाले बच्चों को नहीं लेना चाहिए, ये पैरामीटर आपके एएनओ सर और आपके पीआई स्टाफ ये पैरामीटर डिसाइड करते हैं। इस बात को आप याद रखेंगे। इसलिए कम हाइट वाले स्टूडेंट को छाटा जाता है और जिनकी भी हाइट अच्छी खासी है उन सभी को एनसीसी में एडमिशन दिया जाता है। अब मैं आप सभी को मेरा एक्सपीरियंस बताऊंगा, याद रखेंगे सभी, मैं आप सभी को मेरा हाइट के बारे में जो भी एक्सपीरियंस है वो बताऊंगा। अगर आप सभी मेल कैंडिडेट हो और आप सीनियर डिवीजन से एनसीसी में भर्ती होना चाहते हो तो आपकी जो हाइट है वो 165 सेंटीमीटर के ऊपर होनी चाहिए। याद रखेंगे, अगर आप सभी मेल कैंडिडेट हो और आप सीनियर डिवीजन से एनसीसी में भर्ती होना चाहते हो तो आपकी जो हाइट है वो 165 सेंटीमीटर के ऊपर होना चाहिए। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो, आप सीनियर विंग से जो है आप एनसीसी में भर्ती होना चाहते हो तो आपकी जो हाइट है वो 157 सेंटीमीटर के ऊपर होना चाहिए। याद रखेंगे, अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो और आप सीनियर विंग से एनसीसी में भर्ती होना चाहते हो तो आपकी जो हाइट है वो 155 सेंटीमीटर के ऊपर होनी चाहिए, तभी आपको एनसीसी में एडमिशन मिलने के चांसेस बनते हैं। अगर आपकी हाइट बहुत छोटी है, बहुत कम है, तो भी आप एनसीसी भर्ती के लिए ट्राई करिएगा, हो सकता है आपका भी सिलेक्शन हो जाए। जितने भी स्टूडेंट आप सभी इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप सभी के एरिया में जिस भी कॉलेज में एनसीसी की भर्ती होगी उस भर्ती में आप सभी को प्रेजेंट रहना है, आप सभी को भी ट्राई करना है। चाहे आपकी हाइट कितनी भी छोटी हो, कितनी भी आपकी हाइट कम हो, आप सभी को ट्राई करना है, होप नहीं छोड़ना है। हो सकता है आपका भी सिलेक्शन हो जाए। बहुत बार ऐसे होता है, देखिएगा एनसीसी भर्ती के समय में आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस, आपका स्टैमिना, आप में आपकी जो लीडरशिप क्वालिटी है वो भी देखा जाता है। अब कई बार क्या होता है, बहुत सा एक एक बच्चे की मान लो हाइट बहुत ज्यादा होती है लेकिन उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता है, लीडरशिप क्वालिटीज नहीं होती है, ठीक है, उसके अंदर स्टैमिना नहीं होता है, तो वो वो जो है मान लो वो आपके अंदर होता है भैया, वो मान लो जिसकी भी हाइट बहुत छोटी होती है उसके अंदर अगर ये क्वालिटीज होती है तो उसको भी प्रेफरेंस दिया जाता है। इसीलिए आप सभी को ट्राई करना है, होप नहीं छोड़ना है, चाहे आपकी हाइट कितनी भी छोटी हो, आप एनसीसी भर्ती के लिए सभी स्टूडेंट आप ट्राई करेंगे, इस बात को आप याद रखेंगे। एनसीसी में कैसे भर्ती होते हैं इसका एक प्रोसेस होता है, उसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया है। उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सबसे पहला ही लिंक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक करिएगा, आप उस वीडियो को भी पूरा देख लीजिए, आपको वहां पे सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप एनसीसी भर्ती प्रोसेस के बारे में सभी चीजें समझ में आ जाएगी। अगर आज का ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप सभी चैनल पे नए हो और एनसीसी के बारे में और अधिक जानना चाहते हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए बिल्कुल मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायनारा अलविदा। आपका कीमती समय निकालकर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
हम सब भारतीय हैं।